एक बार की बाद है, एक गुरू का एकसिस से जादा बोलने की आदत से परिसान था, वह जब भी किसी से मिलता, तो मिलने के बाद अपने मित्रों के सामने उस इंसान के बारे में अपने बिचार देना सुरू कर देता, उससे कोई पूछे या ना पूछे, वह अपने आसपास अपनी पूरी बात सुने बिना ही उसे सलाह देना शुरू कर देता वह अक्सर अपने मित्रों से कहता रहता कि तुम्हें ये काम ऐसे करना चाहिए था वो काम ऐसे करना चाहिए था उसे अपनी आसपास की चीजों के बारे में जो भी आधा धूरा ग्यान था मित्रों के बीच गबसब की समय वह बोल बोल कर अपने उस ग्यान का दिखावा करता उसकी इन हरकतों की बज़े से आसरम का कोई भी छात्र या सिक्छक उसे गंभीरता से नहीं लेता था अक्सर उसके साथ पढ़ने वाले चात्र उससे दूर रहने की कोसिस करते क्योंकि वे हर बात पे उन्हें सलाह देने लग जाता था कोई भी उसे अपना मित्र नहीं बनाना चाहता था सब उससे दूर रहना ही पसंद करते थे और अक्सर आसरब में रहने वाले दूसरे चादर उसके पीट पीछे उसकी इन आदतों की वज़े से उसका मज़ा गुनाती उस लड़के को भी पता था कि उसकी जादा बोलने की आदत की वज़े से कोई भी उसे पसंद नहीं करता वो भी अपने इस आदत को बदलना चाहता था लेकिन वो चाह कर भी हर बात पे अपनी राय देने की आदत को छोड़ नहीं पा रहा था एक दिन वो अपने गुरू के पास गया और अपनी सारी समस्या गुरू को बताई गुरू ने कहा बेटा ज़्यादा वही इंसान बोलता है जिसे लगता है कि वो सब कुछ जानता है ऐसा इंसान जो ये मानता है कि वो बहुत थोड़ा ही जानता है और अभी ऐसा बहुत कुछ है जो उसे सीखना है वो कभी भी जरूत से ज़्यादा नहीं बोलता और ना ही बिना मांगे किस तुन तुन नहीं कर सकता, ये आदत तुम्हें खुद ही अपने अंदर धीरे-धीरे कम करनी होगी, लेकिन मैं तुम्हें ये जुरूर बता सकता हूँ कि किन मौकों पर तुम्हें सांत रहना चाहिए, ताकि तुम खुद को दुखी होने और किसी बड़ी मुसीबत में सिस्त ने गुरू की बातों से सहमती दिखाते हुए अपना सिर्व हां में हिला दिया, गुरू ने कहा, बेटे इन पांच मौकों पर हर इनसान को अपना मुह बंद रखना चाहिए, पहला जब तुम्हें लगे कि कोई तुम्हारी भावनाओं को तुम्हारे सब्दों से न हर इनसान को केवल खुद से मतलब होता है, वो केवल खुद के बारे में बात करना चाहता है, वो केवल खुद की तारीव सुनना चाहता है, उन्हें हमारे जीवन के परिसानियों से कोई मतलब नहीं और ना ही वो सुनना चाहते, हो सकता है कि एक या दो बार वो तुम्हारी दुख भरी कहानी सुन भी लें लेकिन उसके बाद वो तुम से दूर भागना सुरू कर देंगे क्योंकि कोई भी किसी दुखी और असहाय इंसान के साथ रहना पसंद नहीं करता इसलिए कभी भी अपने कुछ करीबी मित्रों और परिवार वालों को छोड़ कर किसी ऐसे इंसान को अपनी परिसानी ना बताएं जो तुम्हारी बातों को समझने के बजाए उनका मजाग बनाए दूसरा जब तुम्हें ये ना पता हो कि किसी विशेस मौके पर क्या बोलना है या फिर तुम्हें किसी विशेश घटना के बारे में आधा धूरा ही ग्यान हो, तो ऐसे मौके पर भी तुम्हें चुपी रहना चाहिए. ऐसा इंसान जो आधा धूरा ज्यान होने के बाद भी उस विशय में बात करता है वो अक्सरी मजाक का पात्र बनता है और कोई भी ऐसे इंसान को कभी गंभीरता से नहीं लेता अपनी बात को प्रहौवसाली तरीके से वही इंसान रख सकता है जिसे उस घटना या विशय के बारे में गहराई से जानकारी है इसलिए कभी भी आधी अधूरी और इधर उधर से मिलने वाली जानकारी के अधार पर लोगों से अपनी बात मनवाने की कोशिस ना करें हलाकि दोस्तों प्रहौवसाली बात्चित करना और एक ऐसा इंसान बनना जिससे हर कोई बात करना चाहे जिसे हर कोई सुनना चाहे ये भी एक कला है जिसे हर इंसान सीख सकता है आप भी सीख सकते हैं बस आपको बातचीत को सुरू करने और उसे लीड करने के कुछ सिक्रिट जानने की जरूरत है और ये सारे ही सिक्रिट बताई गए हैं इस बुक में जिसका नाम है How to Talk to Anyone मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि इस बुक को पढ़ने के बाद आप अपने बातचीत करने के तरीके में एक गजब का बतलाव देखेंगे और अगर आपके पास इस पूरी बुक को पढ़ने का टाइम नहीं है तो आप हिंदी में इस बुक की समरी भी सुन सकते हैं कुकु FM एप पर कुकु FM इंडिया का लीडिंग ओडियो वो प्लेटफॉर्म है जहां पर आप एक बुक से भी कमकी कीमत पे करके पूरे एक साल तक अलग अलग फिल्ड की हजारों किताबों को ओडियो फॉर्म में सुन सकते हैं वो भी अपनी मनपसंद लेंग्वेज में वैसे तो इस प्लेटफॉर्म के एक साल का सब्सक्रिप्शन पढ़ता है 399 रुपए का लेकिन ये पहले 250 लोगों को मिलेगा सिर्फ 199 रुपए में अगर आप यूज करते हैं कूपन कोड WI50 यानि कि रोज एक रुपए से भी कमकी कीमत पर अगर आप इस एप को डाउनलो किसी नकरात्मक बाचीत का हिस्सा नहीं बनना चाहिए क्योंकि आज जो इनसान तुम्हारे सामने किसी तीसरे इनसान की बुराई कर रहा है वही कल किसी और के सामने तुम्हारे भी बुराई करेगा और इस बात की ज़्यादा संभावना है कि आज तुमने उसकी हां में हां मिलाने के लिए तीसरे इंसान की जो बुराई की है कल रिष्टे ठीक होने पर वो उस तीसरे इंसान से भी कहे कि तुमने उसके बारे में क्या-क्या कहा था इसलिए जब भी कभी कोई किसी तीसरे इंसान की बुराई करे या उसकी गलस समय का मजाक उड़ाए तो तुम्हें ब तब ऐसी परिश्चिती में तुम चुप रहे कर सामने वाले के गुस्से और घ्रणा को कम कर सकते हो साथ ही तुम इस चिती को खराब होने से बचा भी सकते हो जब तुम सामने वाले के क्रोध का जबाब क्रोध से ना दे कर उस समय चुप रहे जाते हो तब यह बाद उस क्रोध करने वाले इंसान के दिल में लगती है गुस्सा कम होने पर उसे अपनी गलती पर पच्तावा होता है और ज़्यादा संभावना है कि वो अपनी गलती के लिए तुमसे छमा मांगे और छमा नहीं भी मांगता तो वह अंदर ही अंदर खुद को दोसी समझने लगता है और फिर वह अंगली बार तुम पे गुस्सा करने वा घ्रणा करने से पहले कई बार सोचेगा लेकिन तुम्हें हर प्रश्चिती में चुप भी नहीं रहना अगर कोई गलत कर रहा हो तो तुम्हें उसका जबाब भी देना है क्योंकि कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिने हमारा चुप रहना हमारी कमजोरी प्रतीत होता है गुसे के दोरान चुप रहने का यह तरीका केवल परिबार, सगे समंधियों और कुछ निकटतम मित्रों के लिए ही सही है ना कि हर इंसान के लिए अगर तुम हर जगे चुप रहने लग गए तो इसका गलत फायदा भी उठाया जा सकता है गुरु ने आगे कहा, पांच मा, जब कोई इनसान तुमसे उसके जीवन की कोई दुख भरी घटना या अपने जीवन की परिसानी साज़ा कर रहा हो ऐसी परिस्थिती में तुम्हें चुक रहे कर सिर्फ उसकी बातों को सुनना है ज़्यादा तर लोग ऐसे होते हैं कि किसी ने उनके सामने अपनी समस्या सुनाई नहीं कि उन्होंने समाधान देना सुरू कर दिया जब कि, जब कोई इनसान हम से अपनी परिसानी साज़ा कर रहा होता है तो वो हमसे किसी सुझाओग्य उमीद नहीं करता वो बस ये चाहता है कि हम उसकी पूरी बात ध्यान से सुन लें क्योंकि जब हम किसी की परिसानी को ध्यान से पूरा सुन लेते हैं तो उस इनसान को एक आत्मिक सांती मिलती है उसे ऐसा लगता है कि चलो किसी ने तो मेरी बात को समझा अधिकतर मौकों पर जब लोग हमसे अपनी परिसानी साजा करते हैं तो वो बस हमें अपनी बात बताना चाहते हैं वो ये नहीं चाहते कि हम उन्हें सलाह देना सुरू कर दें क्योंकि जो सलाह हम उन्हें देने वाले हैं वो सब उन्हें पहले से ही पता है परिसानी के समय में किसी इंसान को संतावना देने का सबसे अच्छा तरीका है कि हम बस उस इंसान की पूरी बात को ध्यान से सुन लें जब हम लोगों की बातों को बिना उन्हें बीच में रोके और बिना किसी सलाह दिये पूरे ध्यान से सुनते हैं तो उनकी नजरों में हमारे लिए सम्मान और इसनेय का भाव पैदा हो जाता है। हम ज़्यादा गंभीर, समझदार और सांथ दिमाख वाले इंसान प्रतीत होते हैं। इसलिए अब जब भी अगली बार तुम्हें कोई अपनी परसानी बताए, तो बस उनकी बातों को ध्यान से सुन लेना और जब तक वो तुम से ना मांगे तो उन्हें किसी भी प्रकार की सलाह मत देना। गुरू ने कहा, मेरी एक बात हमेशा याद रखना, जब तुम कम बोलते हो, तो लोग तुम्हारी तरफ ज़्यादा आकर्शित होते हैं, कि तुम क्या हो और तुम क्या सोचते हो। सिस्से ने हामेश सीर हिलाया, सिस्से अब गुरू की बातों को समझ चुका था, कि उसे किनकिन प्रसितियों में सांत रहना है, उसने यह भी जान लिया था, कि कम बोलकर वह आस्रम में अपनी प्रतिष्ठा वापस बा सकता है, उसने गुरू का धन्यवात किया, और वहां स से चला गया,